हेलो दोस्तों, हर स्त्री के लिए माँ बनना जीवन का सबसे बड़ा सुख होता है और गर्भावस्था का हर दिन उसके लिए विशेष होता है। ऐसे में प्रेगनेंसी के दौरान महिला हर पल अपने गर्भ में पल रहे बच्चे के बारे में सोचती रहती है। उसे ये जानने की उत्सुकता रहती है कि कैसे उसका बच्चा विकसित हो रहा है, कौन से महीने में बच्चे के कौन कौन से अंगों का विकास होता है और वो कैसा दिखता है। वैसे आजकल मेडिकल साइंस इतना विकसित हो चुका है कि अब डॉक्टर्स गर्भ में पल रहे बच्चे की तस्वीर तक पेरेंट्स को उपलब्ध करवा रहे हैं, लेकिन बहुत से लोग हैं जो अभी तक इससे अनजान है। तो उनके लिए आज हम बताने जा रहे हैं कि पहले से नौवें महीने तक बच्चा किस तरह माँ के गर्भ में विकसित होता है। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ऐसी ही जानकारियों के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। हमारा आपसे यह अनुरोध है कि इस वीडियो को गर्भवती महिलाओं के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें गर्भावस्था के दौरान बच्चे के विकास की जानकारी हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। गर्भावस्था के पहले महीने में भ्रूण यानी बच्चा एक पानी भरी थैली में होता है। उसकी लंबाई केवल 0.6 सेंटीमीटर यानी उड़द के एक दाने के बराबर होती है। हालांकि इस दौरान शिशु की लंबाई और वजन में तेजी से बढ़ोतरी होती है। दूसरे महीने के दौरान बच्चे की श्रवण शक्तियां यानी कान और दृष्टि इंद्रियां यानी आंखें बनने लगती है, पर अब तक पलकें बंद रहती है। इसके साथ ही चेहरे के नैन नक्श बनने शुरू हो जाते हैं और दिमाग का भी विकास होने लगता है। हाथ पैरों की उंगलियां व नाखून बनने लगते हैं। नाभि की नाल बनती है, इससे ही मां के द्वारा बच्चे को भोजन पहुंचता है। आमाशय यानी डाइजेस्टिव सिस्टम, लीवर और किडनी का विकास शुरू हो जाता है। इस दौरान महिला को बच्चा उसके गर्भाशय में मुलायम गांठ की तरह महसूस होता है। वहीं शिशु की लंबाई की बात करें तो वो तकरीबन तीन सेंटीमीटर का होता है और वजन एक ग्राम होता है। तीसरे महीने में शिशु के वोकल कॉर्ड्स बन चुके होते हैं और शिशु सिर ऊपर उठा सकता है। हालांकि आकार बहुत छोटा होने के कारण उसकी हलचल महसूस नहीं की जा सकती है। वहीं अंगों की बात करें तो उसकी आंखें बन चुकी होती है, बल्कि अभी भी बंद होती है। इसके साथ ही उसके हाथ, अंगुलियां, पैर, पंजे और पैरों की अंगुलियां और नाखून इस महीने में तेजी से विकसित हो रहे होती है। चौथी महीने में बच्चे की लंबाई और वजन में तेजी से वृद्धि होती है, साथ ही उसके बाल भी आने शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा भौहें और पलक के बाल भी आने लगते हैं। चौथे महीने में उसकी स्किन पर चर्बी आना शुरू हो जाती है। इस महीने में शिशु की लंबाई 18 सेंटीमीटर और वजन 100 ग्राम हो जाता है।
पाँचवें महीने में गर्भस्थ बच्चा कभी कभी पेट में हरकत करता है। वहीं इस दौरान एक सफ़ेद चिकना लिक्विड बच्चे की स्किन को एमनियोटिक पानी से सुरक्षा करता है। यह लिक्विड बड़के बच्चे के लिए एक तकिए की तरह काम करता है और इसे बाहरी झटके से बचाता है। पाँचवें महीने में शिशु की लंबाई लगभग 25 से 30 सेंटीमीटर और वज़न करीब 200 से 450 ग्राम तक हो जाता है। छठे महीने में बच्चे की आँखें पूरी तरह विकसित हो जाती है, साथ ही पलकें भी खुले और बंद होने लगती है। इस महीने में उसकी स्किन लाल होती है, पर स्किन पर झुर्रियाँ रहती है। छठे महीने में बच्चा रो सकता है और लात मार सकता है, उसे हिचकी भी आ सकती है। गर्भावस्था के सातवें महीने में बच्चे की धड़कन सुनी जा सकती है। इस दौरान वो अंगूठा भी चूसता है। सातवें महीने में बच्चे की लंबाई तकरीबन 32 से 42 सेंटीमीटर तक होती है और वज़न लगभग 1100 ग्राम से 1350 ग्राम होता है। आठवें महीने में शिशु की आँखें खुलती हैं और उसमें जा में सोने की खास आदत विकसित हो जाती है। इस दौरान उसका वज़न करीब 2000 से 2300 ग्राम हो जाता है और लंबाई इकतालीस से 43 सेंटीमीटर हो जाती है। इस महीने में बच्चे की हलचल साफ़ महसूस होती है। नौवें महीने में बच्चे का सिर नीचे और पैर ऊपर की तरफ़ होती है। बच्चे की आँखें गहरे कबूतर रंग की होती हैं, हालाँकि जन्म के बाद उनका रंग बदलता है। प्रकृति की खासियत है कि इस महीने बच्चा शांत रहता है, क्योंकि उसके ज़्यादा हिले डुलने से माँ और बच्चे दोनों को परेशानी हो सकती है। आखिरी महीने में उसकी लंबाई 50 सेंटीमीटर और वज़न बत्तीस से चौंतीस ग्राम के आसपास होता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।